Hello friends, good evening. स्वागत है आप सभी का यहाँ पर मेक इट इजी स्किल्स के इस प्लेटफॉर्म पर। तो बच्चों, fitter, turner और machinist की यहाँ पर हम एमसीक्यू क्लास आपके लोगों के लिए लेकर आए थे। उसी सीरीज में हमारी ये अगली क्लास है बच्चों। चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए बच्चों क्लास को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, समय को बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं क्लास को। आइए बच्चों, चलिए देखेंगे पहला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके सामने है। In the uh, it is the process of removing very small chips from the metal surfaces by means of a sharp edge tool. What is the tool is called? क्या कह रहा है बच्चों आपको, ये क्या कह रहा है? The process is removing very small chips from the material surfaces. ठीक है, ये कोई मटेरियल है, मटेरियल का कोई सरफेस है, इस सरफेस पर से आपको क्या करना है, बहुत छोटे छोटे चिप्स को रिमूव करना है यहाँ पर। तो उसे रिमूव करने के लिए बहुत छोटे छोटे ये चिप्स होते हैं, हाई स्पॉट्स होते हैं, उनको दूर करने के लिए यहाँ पर किसका प्रयोग बच्चों किया जाता है? यहाँ पर option A B C D में से, option number A B C D में से किसका प्रयोग, स्क्रैपर, चीजल, हेक्सो या रिमर। ठीक है, तो बच्चों आपको पता है जो सरफेस होता है, सरफेस पर से हाई स्पॉट्स को दूर करने के लिए यहाँ पर किसका प्रयोग करते हैं, यहाँ पर स्क्रैपर का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। ये क्या होता है, एक बहुत ही शार्प, यहाँ पर शार्प एज टूल होता है। ठीक है, शार्प एज टूल यहाँ पर होता है आपका स्क्रैपर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। In which method the manual manual bending of the sheet metal the folding lines to is coincide with edge of bending tool. क्या कह रहा है क्वेश्चन यहाँ पर कि manual bending of the sheet metal, ठीक है, हाथ द्वारा हमें शीट मेटल की बेंडिंग करनी है। ठीक है, folding line is to coincide with edge, और लाइन को फोल्ड करना है जो एज के साथ आपका मिलके जाके मिल जाए या कोइंसाइड कर जाए यहाँ पर। तो उसके लिए किस बेंडिंग टूल का यहाँ पर हम लोग प्रयोग करते हैं बच्चों, किस बेंडिंग टूल मेथड का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है, हैचेट स्टेक मेथड का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। ठीक है, बेंडिंग और फोल्डिंग के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन बच्चों यहाँ पर देखते हैं। Calculate the tap drill size of in M M two tap M twelve into one. ठीक है, एम ट्वेल्व इंटू वन के लिए बच्चों आपसे क्या कह रहा है यहाँ पर, टैप ड्रिल साइज यहाँ से पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, टैप ड्रिल साइज यहाँ पर पूछ रहा है आपका। तो क्या होता है देखेंगे, टैप ड्रिल साइज जो होता है बच्चों, पहले भी आपको यहाँ पर मैं करवा चुका हूं बच्चों इस क्वेश्चन को, इस तरीके के क्वेश्चन को, tap size minus point six one, ठीक है, two into point six one into pitch यहाँ पर होती है, ठीक है। ये क्या होता है आपका टैप ड्रिल साइज निकालने का फॉर्मूला होता है। यहाँ पर क्या होता है, टैप ड्रिल साइज निकालने का फॉर्मूला होता है। तो tap size, tap drill size यानी कि टीडीएस, टीडीएस जब हम निकालेंगे, टैप साइज कितना है बारह हमारे पास, ठीक है। ये देखेंगे क्या लिखा हुआ है, एम ट्वेल्व इंटू वन, ये एम ट्वेल्व क्या है, टैप ट्वेल्व क्या है यहाँ पर, एम से मीट्रिक है, यहाँ पर मीट्रिक थ्रेड है ये, और ट्वेल्व क्या है यहाँ पर, साइज ऑफ द यहाँ पर ड्रिल का साइज है, और वन क्या है यहाँ पर, ये उसकी क्या है, पिच है बच्चों, वन एम एम क्या है, पिच है यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखेंगे two into zero point six one into pitch कितनी है यहाँ पर, ठीक है, पिच कितनी है, एक है यहाँ पर, ठीक। तो चलिए देखते हैं, बारह माइनस वन पॉइंट टू टू यहां पर आएगा और ये आ जाएगा आपका टेन पॉइंट सेवन एट, क्या आ जाएगा टेन पॉइंट सेवन एट यहां पर निकल कर आएगा बच्चों। और अगर हम इसको राउंड ऑफ करके लिखेंगे तो ये आ जाएगा यहाँ पर टेन पॉइंट एट एम एम। कौन सा उत्तर सही होगा आपका यहाँ पर, बी उत्तर आपका सही हो जाएगा बच्चों, टेन पॉइंट आपका एट एम एम होगा। चलिए, the purpose of the heat treatment is, heat treatment का क्या पर्पस है यहाँ पर, ठीक है। हीट ट्रीटमेंट जो प्रोसेस है, हीट ट्रीटमेंट क्यों किया जाता है किसी भी धातु के साथ, हम उष्मा उपचार क्यों करते हैं बच्चों, ठीक है, उष्मा उपचार क्यों किया जाता है किसी भी धातु का, ठीक। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है, to make bright, to change its shape, to produce certain required properties, to preventing its from the rusting, यानी कि आपसे क्या कह रहा है कि उसको चमकदार बनाने के लिए, उसकी शेप को चेंज करने के लिए, ठीक है, to produce certain required properties, ठीक है, आवश्यकता के अनुसार उसके गुणों में अपनी आवश्यकता के अनुसार उसकी प्रॉपर्टीज को प्राप्त करने के लिए, ठीक है, उसकी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज को यहाँ पर प्राप्त करने के लिए, या to prevent it from the rusting, या उसको जंग से बचाने के लिए बच्चों यहाँ पर किसके लिए यहाँ पर प्रयोग किया जाता है, यहाँ पर आपका to to produce certain required properties, आपकी जो प्रॉपर्टीज होती है उसको प्राप्त करने के लिए, ठीक है, जैसे आपकी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज हो गई यहाँ पर, ठीक है, उनको डिजायरेबल प्रॉपर्टी को प्राप्त करने के लिए। In vernier micrometer vernier scale is graduated on, जो आपका वर्नियर माइक्रोमीटर होता है बच्चों वो किस पर होता है, ठीक है, किस पर ग्रेजुएटेड मतलब किस पर होता है, उसको किस पर दर्शाते हैं, ठीक है, थिम्बल पर, स्पिंडल पर, बैरल पर या फ्रेम पर बच्चों उसके, ठीक है। अगर मैं आपको यहाँ पर माइक्रोमीटर की एक इमेज आपको बना के दूं, ये क्या है, अगर एक माइक्रोमीटर है यहाँ पर, ये आपका थिम्बल है और ये क्या है आपकी, ये बैरल है, ठीक है। इसके ऊपर क्या होता है, ये आपकी जीरो लाइन हो गई और इसी के साथ ये पैरेलल में होती है, ये आपकी जिनको बोला जाता है वर्नियर लाइन, ठीक है, वर्नियर लाइन जो पैरेलल में होती है। तो क्या कहा जाता है, किस पर होती है बच्चों, ये बैरल पर होती है। कहाँ होती है बच्चों, आपकी बैरल पर होती है वर्नियर माइक्रोमीटर में आपकी वर्नियर लाइन। अगर हम बात करते हैं बच्चों यहाँ पर, अगर सिर्फ ये वर्नियर माइक्रोमीटर ना बोल के सिर्फ माइक्रोमीटर बोलता आपका, ओनली अगर माइक्रोमीटर बोलता है यहाँ पर, तो ये इसकी वर्नियर जो लाइन होती है ये किस पर हो जाती है आपकी, यहाँ पर ये आपके थिम्बल पर हो जाती है, ठीक है। अगर सिर्फ माइक्रोमीटर की बात करता हो तो थिम्बल पर होती। अगर बात कर रहा है यहाँ पर वर्नियर माइक्रोमीटर की, तो उसकी जो लाइनें हैं बच्चों, वर्नियर माइक्रोमीटर की वर्नियर लाइन जो है, वर्नियर स्केल जो है, वो किस पर है, बैरल पर। Which machine reamer has good, sorry, which machine reamer has guide on front and rear side? Which machine reamer has guide the front and rear side? यानी कि कौन सा मशीन रीमर है बच्चों जो सामने की और जो आपकी रियर साइड है, ठीक है, उसको क्या करता है, आपका गाइड करता है। कौन सा रीमर है? तो बच्चों जो आपका रीमर जो होता है जो गाइड करता है, देखिए यहाँ पर एक ही रीमर से आप पता लगा सकते हैं। अगर आपने जिग एंड फिक्सचर का चैप्टर आपने पढ़ा होगा, जिग क्या करता है बच्चों, वो टूल को आपको क्या करता है, होल्ड करता है और उसको लोकेट करता है, ठीक है, होल्ड करता है जॉब को और उसको टूल को लोकेट करता है। तो यहीं पर भी आप यहाँ बात कर रहे हैं गाइड का, ठीक है, गाइड करना, गाइड कौन करता है यहाँ पर, जिग करता है। इसी से आप यहाँ से क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं, आपका कौन सा होगा यहाँ पर, जिग रीमर क्या होगा बच्चों, यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, कौन सा हो जाएगा, जिग रीमर आपका सही उत्तर हो जाएगा। Calculate the drill size for 20 mm reamed hole using the formula under size of hole 0.3 mm and over size for drill equals to 0.05 mm, ठीक है। तो आपने क्या करना है, ड्रिल साइज के लिए calculate the drill size 20 mm reamed, 20 mm आपको क्या करना है, रीम करना है, 20 mm के जो आपका होल है उसको रीम करना है using the formula of under size plus over size, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका क्या निकालना है, टैप ड्रिल साइज निकालना है, सॉरी सॉरी रीमर साइज निकालना है, ठीक है। तो रीमर साइज क्या होगा बच्चों, रीमर साइज यहाँ पर आपसे पूछा गया है, वो क्या होता है आपका drill size ठीक है, drill size minus under size plus over size, यहां से आपसे ये पूछा गया है, under size plus over size यहां पर आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो ये क्या निकलेगा बच्चों, ड्रिल साइज कितना दे रखा है आपको, 20 एम एम यहाँ पर आपको ड्रिल साइज यहाँ पर दिया हुआ है, कितना, 20 एम एम माइनस आपका अंडर साइज आपको कितना दिया हुआ है, ब्रैकेट लगाएंगे, अंडर साइज आपका zero point zero point three, ठीक है, और आपका ओवर साइज कितना दे रखा है, 0.05 यहाँ पर आपका ओवर साइज दे रखा है, प्लस करेंगे 0.05 यहाँ पर, ठीक, 0.05, तो ये आ जाएगा बच्चों 20 माइनस 0.35, तो आंसर क्या निकल के आएगा बच्चों आपका 19.65 यहाँ पर आपका क्या होगा, सही उत्तर होगा। ये है आपका रीमर साइज, ठीक है। ड्रिल साइज होगा यहाँ पर, drill size for the 20, माफ कीजिएगा ये रीमर नहीं, यहाँ पर होगा ड्रिल साइज होगा, ड्रिल साइज और यहाँ पर आपका रीमर साइज, ठीक है। चलिए next question, the process of inducing toughness and reducing brittleness by heat treatment is called. यानी कि क्वेश्चन आपसे यहाँ पर करना चाह रहा है बच्चों कि जो प्रोसेस कौन सा है जिसमें टफनेस को क्या करते हैं, ठीक है, टफनेस को बनाए रखते हैं यहाँ पर और आपका ब्रिटलनेस को क्या करते हैं यहाँ पर कम करते हैं, ब्रिटलनेस को कम यहाँ पर करते हैं और टफनेस को बनाए रखते हैं बच्चों, ठीक। टफनेस बनी रहती है और ब्रिटलनेस को कम करते हैं। उस हीट ट्रीटमेंट का प्रोसेस को क्या कहा जाता है, क्या एनिलिंग, हार्डनिंग, नॉर्मलाइजिंग या टेम्परिंग, क्या बोला जाता है बच्चों यहाँ पर? हीट ट्रीटमेंट का क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर ये, ठीक है। तो क्या करते हैं बच्चों यहाँ पर टेम्परिंग उसको बोला जाता है, क्या बोला जाता है यहाँ पर, टेम्परिंग उसको बोला जाता है बच्चों। टेम्परिंग में क्या होता है, ब्रिटलनेस को, भंगुरता को कम करते हैं, ठीक है, ब्रिटलनेस को कम करते हैं, ठीक, और उसकी हार्डनेस और टफनेस को यहाँ पर बनाए रखते हैं बच्चों, ठीक है, क्लियर है। यही होता है आपका टेम्परिंग प्रोसेस, ठीक है। और टेम्परिंग जो की जाती है बच्चों यहाँ पर बिलो द क्रिटिकल टेम्परेचर यहाँ पर टेम्परिंग की जाती है, ठीक, बिलो द क्रिटिकल टेम्परेचर यहाँ पर टेम्परिंग की जाती है। चलिए, the function of flux during soldering is, जो आपका फ्लक्स होता है सोल्डरिंग के दौरान उसका क्या कार्य होता है फ्लक्स का, to prevent corrosion, to provide wet surface, to avoid porosity in solder, to remove oxidize from the soldering surfaces, ठीक है। जो आपका फ्लक्स होता है, फ्लक्स क्या करता है यहाँ पर देखिएगा, जो हमारी ये हमारा क्या है, हमारा कोई वर्क पीस है, ठीक, वर्क पीस है यहाँ पर, हमें इसकी शोल्डरिंग करनी है यहाँ पर, ठीक, शोल्डरिंग यहाँ पर हमें करनी है एल शेप की। जब हम यहाँ पर क्या लेके आएंगे, शोल्डर से यहाँ पर उसकी शोल्डरिंग करेंगे। तो उससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसका जो है फ्लक्स लगाना पड़ेगा। यहाँ पर फ्लक्स क्या करता है, फ्लक्स क्या करता है, वो जो ऑक्सीडाइज पार्ट होता है उसको क्या करता है, रिमूव वहां से कर देता है, remove oxidise from the soldering surfaces, ठीक है। जो हमारी सोल्डरिंग सरफेस होती है उससे क्या करता है बच्चों, यहाँ क्या करता है, जो आपके आसपास की जो होती है सरफेस होती है उसको क्या करता है, ऑक्सीडाइज कर देता है आसपास से, ठीक है। उससे क्या होता है बच्चों, यहाँ पर आपके वेल्डिंग दोष यहाँ पर या आपके शोल्डरिंग दोष उत्पन्न नहीं होते, ठीक। चलिए, to prevention the two operation are done in oxy acetylene gas cutting, ठीक है। Two operation are done in oxy acetylene gas cutting, they are pre heating and cutting, which flame should be set for pre heating before cutting, ठीक है। यानी कि आपसे बोल रहा है कि दो ऑपरेशन है, प्री हीटिंग एंड कटिंग, ठीक है। ये ऑक्सी एसिटिलीन गैस फ्लेम से हमें करने हैं, ठीक। Which flame should be set for the pre heating before the cutting. जो आपका यहां से क्वेश्चन आपसे क्या कर रहा है बच्चों कि आपका जो प्री हीटिंग है, ठीक है, प्री हीटिंग के लिए कौन सी फ्लेम यहां पर यूज की जाती है आपकी वेल्डिंग में, ठीक है, गैस वेल्डिंग में यहां पर आपकी प्री हीटिंग के लिए कौन सी फ्लेम यहां पर यूज की जाती है, क्या न्यूट्रल फ्लेम यहां पर यूज करते हैं, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम यहां पर यूज करते हैं, कार्बोराइजिंग फ्लेम यहां पर यूज करते हैं, या आपका स्लाइटली कार्बोराइजिंग फ्लेम यहां पर यूज की जाती है, ठीक है। तो बच्चों क्या कह रहा है बच्चों, प्री हीटिंग के लिए यहां पर, ठीक है, प्री हीटिंग क्या होता है, वेल्डिंग करने से पहले पार्ट को गर्म किया जाता है, गर्म यहां पर किया जाता है, उसे क्या करते हैं, प्री हीटिंग यहां पर किए कहते हैं। चलिए उसके लिए यूज करते हैं बच्चों में यहाँ पर न्यूट्रल फ्लेम। क्या यूज करते हैं, न्यूट्रल फ्लेम का यहाँ पर यूज किया जाता है। न्यूट्रल फ्लेम का रेशियो कितना होता है, ऑक्सीजन और एसिटिलीन का यहाँ पर वन रेशो वन यहाँ पर होता है, किसका, न्यूट्रल फ्लेम का, ठीक है। न्यूट्रल फ्लेम यहाँ पर की जाती है प्री हीटिंग के लिए यूज। चलिए, malleability is the property of metal which helps to manufacture, ठीक है। आपके क्या कह रहा है, जो मेलेबिलिटी प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, मेलेबिलिटी क्या है बच्चों, एक मैकेनिकल प्रॉपर्टी है, क्या है, मैकेनिकल प्रॉपर्टी है यहाँ पर। तो ये पूछ रहा है manufacturing property of the metals which helps to manufacturer, ठीक है, क्या करती है, किसको मैन्युफैक्चर करने में आपकी मेलेबिलिटी प्रॉपर्टी जो है हेल्प करती है यहाँ पर, ठीक है, क्या रॉड्स को, प्लेट्स को, थिन शीट्स को या वायर्स को, ठीक है। तो चलिए बच्चों एक बार वहां पर आपको मेटल वाले चैप्टर में लेकर चलते हैं, वहां से आप डेफिनेशन समझिएगा क्या कहते हैं। तो मेलेबिलिटी यहाँ की डेफिनेशन क्या कहती है कि मेलेबिलिटी धातु का वह गुण होता है जिस गुण के कारण उसे ठोक पीट कर पतली चादरों के रूप में बना सकते हैं, ठीक है, बना सकते हैं। और यहाँ पर सबसे ज्यादा क्या बोलते हैं, इस गुण को कौन बियर करता है, यहाँ पर देखेंगे ऑप्शन क्या है, पहले तो थिन शीट यहाँ पर होगा, ठीक है, थिन शीट यहाँ पर होगा यहाँ पर, ठीक है। और मेलेबिलिटी में अगर बात की जाए सबसे ज्यादा मेलेबल यहाँ पर क्या होता है, गोल्ड यहाँ पर, ठीक है। मेलेबिलिटी सबसे ज्यादा किसकी होती है बच्चों, गोल्ड की यहाँ पर सबसे ज्यादा मेलेबिलिटी होती है। क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है।
What is the specification of vernier height gauge, ठीक है, वर्नियर हाइट गेज की स्पेसिफिकेशन हम किस प्रकार देते हैं? Length of the scriber, height of the base, height width of the beam या height of the main scale, ठीक है, किस प्रकार हम यहाँ पर इसकी हाइट को, वर्नियर हाइट गेज को स्पेसिफाई करते हैं, उसका साइज कैसे निर्दिष्ट किया जाता है। सिंपल सी क्वेश्चन को ये बोल रहा है कि साइज को कैसे दिया जाता है यहाँ पर, ठीक है, उसका साइज कैसे निर्धारित करते हैं हम। लेंथ ऑफ द स्क्राइबर की लेंथ से, हाइट ऑफ द बेस उसके बेस की हाइट से, विड्थ ऑफ द बीम या उसकी बीम की चौड़ाई से, या आपकी height of the main scale, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर क्या होता है, सही उत्तर क्या होगा इसका, main scale, height of the main scale, जो उसका ये क्या है, अगर एक मैं रफ इमेज आपके सामने बनाऊं यहाँ पर, ये अगर आपकी बीम है, ठीक है, ये इसकी मेन स्केल है, यहाँ पर इसका क्या है, ये यूनिट लगा हुआ है और इसके साथ में क्या है यहाँ पर ये स्क्राइबर यहाँ पर ऐसे लगा हुआ है, ठीक है, क्लैंपिंग यूनिट के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर एक रफ इमेज मैं आपको बना के दिखा दी वर्नियर हाइट गेज की यहाँ पर, ठीक। तो यहाँ पर क्या होता है, जो इसकी मेन स्केल जो होते हैं, मेन स्केल की हाइट कितनी होगी, कितना कितना होगा, कितना साइज का उसका मेन स्केल होगा, उसी से क्या किया जाएगा, यहाँ पर उसका साइज दिया जाता है, स्पेसिफिकेशन दी जाती है height of the main scale से। Leakage should be checked before using oxyacetylene welding equipments. What type of the water can be used on the oxyacetylene connection? ठीक है, यानी कि आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो हम लीकेज होता है वो ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग करने से पहले चेक किया जाता है, उसके लिए किस पानी का प्रयोग करते हैं आपका ऑक्सी एसिटिलीन कनेक्शन पर या एसिटिलीन कनेक्शन पर, किस वाटर का यहाँ पर यूज किया जाता है। क्या सॉल्ट वाटर का यूज करते हैं बच्चों, सॉफ्ट वाटर का यूज करते हैं, हार्ड वाटर का यूज करते हैं, या आपके फ्रेश वाटर का यूज यहाँ पर करते हैं, किस वाटर का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है बच्चों। तो देखेंगे बच्चों यहाँ पर आपका सोप वाटर, ठीक है, साबुन के घोल का, साबुन के घोल का देखिएगा, मान लीजिए ये मेरा होस पाइप है, ठीक है, ये मेरा होस पाइप है, इसको मैंने क्या किया हुआ, कनेक्टर द्वारा कनेक्ट किया हुआ है। तो इस कनेक्टर में यहाँ पर, इस कनेक्टर में यहाँ पर कोई लीकेज ना हो, उस लीकेज को चेक करने के लिए मैं क्या करूंगा बच्चों, ठीक है, इसके ऊपर यहाँ पर साबुन का घोल डालूंगा। अगर साबुन का घोल डालने पर ये जो है यहाँ पर बुलबुले बनते हैं, ठीक है, बबल्स बनते हैं यहाँ पर, तो विच मीन्स दैट क्या होगा कि हमारा जो होस पाइप है वो कहीं ना कहीं से यहाँ पर लीकेज है, हमारी गैस लीक हो रही है, ठीक। चलिए, the face of the anvil and spindle of outside micrometer is made of, ठीक है, यानी कि आपसे क्वेश्चन कर रहा है यहाँ पर कि जो आपका आउटसाइड माइक्रोमीटर होता है उसके एनविल के फेस और स्पिंडल के फेस वो किसके बने होते हैं, कास्ट आयरन के, स्टील के, टंगस्टन कार्बाइड के या एल्यूमिनियम अलॉयज के, ठीक है, किसके। देखो जो हम क्या करते हैं, जिस मटेरियल को हम यहाँ पर लगाते हैं उस मटेरियल का उद्देश्य क्या होता है कि उसको घिसने से बचाने के लिए हम क्या करते हैं यहाँ पर उस मटेरियल को लगाते हैं। तो विद इसका सिंपल सा मतलब क्या हो गया बच्चों, इसका सिंपल सा मतलब हो गया कि वो मटेरियल जो है बहुत ही हार्ड होना चाहिए ताकि जिससे उसको दूसरी धातु घिस ना सके यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे स्टील, कास्ट आयरन, एल्युमिनियम और आपका टंगस्टन कार्बाइड। अगर मैं इसकी हार्डनेस पे जाऊं इन सब की, तो सबसे कम हार्डनेस होगी यहाँ पर एल्युमिनियम अलॉय की, उससे कम हार्डनेस होगी आपकी कास्ट आयरन की, उससे कम, सॉरी एल्युमिनियम अलॉय की सबसे कम, उससे ज्यादा कास्ट आयरन की, फिर स्टील की और यहाँ पर फिर टंगस्टन कार्बाइड की। तो हार्डनेस के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या होगा उत्तर, हार्डनेस के अकॉर्डिंग यहाँ पर टंगस्टन कार्बाइड हमारा सही उत्तर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। एनविल और स्पिंडल जो होते हैं उसके फेस कार्बाइड के यहाँ पर बनाए जाते हैं टंगस्टन कार्बाइड के। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Normalising normal hardening temperature of less than 0.83% carbon plain carbon steel is, यानी कि जो आपका नॉर्मल हार्डनिंग टेम्परेचर होता है, ठीक है, वो क्या होता है, is of less than 0.83% carbon, ठीक है, यानी कि आपको क्या कह रहा है, 0.83% से क्या है कम कार्बन वाले प्लेन कार्बन स्टील के लिए क्या रखा जाता है, हार्डनिंग टेम्परेचर, ठीक है। हार्डनिंग टेम्परेचर की यहां पर बात कर रहा है, किसके लिए, 0.83% से कम कार्बन के लिए, ठीक है। और वो कौन सा होता है बच्चों हमारा, 0.83 से कम होता है हमारा हाइपो, हाइपो यूटेक्टॉइड स्टील, ठीक है। और उसमें क्या है, प्लेन कार्बन स्टील की बात कर रहा है, और 0.83 पे हमारा क्या है, यूटेक्टॉइड स्टील हम इसको बोलते हैं। तो हाइपो यूटेक्टॉइड स्टील के लिए यहां पर आपसे पूछ रहा है कि हार्डनिंग टेम्परेचर कितना होगा, क्या रखते हैं बच्चों, तो mostly above the upper critical temperature यहां पर, ठीक है, above the upper critical temperature जब हम रखते हैं हार्डनिंग के लिए। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। This cutting angle for chisel for chipping mild steel, ठीक है, आपकी माइल्ड स्टील की चिपिंग हमें करनी है, किसकी करनी है, माइल्ड स्टील की चिपिंग हमें यहां पर करनी है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, किस एंगल को बनाना पड़ेगा, चीजल एंगल क्या देंगे आप यहाँ पर, 45 डिग्री, 50 डिग्री, 55 डिग्री या 60 डिग्री, तो कितने डिग्री एंगल यहाँ पर बच्चों आप रखेंगे, cutting angle for chisel for chipping mild steel, ठीक है। माइल्ड स्टील के यहाँ पर कितना रखा जाता है बच्चों, 55 डिग्री का एंगल किसके लिए रखा जाता है यहाँ पर, माइल्ड स्टील के लिए यहाँ पर रखा जाता है। अगर ब्रास और एल्युमिनियम की बात करेंगे तो बच्चों यहाँ पर 30 से आपका 35 डिग्री यहाँ पर रखा जाता है, 30 से 35 डिग्री यहाँ पर चिपिंग एंगल रखा जाता है, किसका, आपका ब्रास और एल्युमिनियम के लिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं which one of the following metal has less carbon content. बताइएगा इनमें से किस, इनमें से किस मेटल में कार्बन कंटेंट, कार्बन की मात्रा सबसे कम होती है। ठीक है, आपसे पूछ रहा है which metal has less carbon content, आपसे क्वेश्चन कर रहा है सबसे कम कार्बन की मात्रा किसमें होगी। यहाँ पर प्लेन कार्बन स्टील में होगी, रॉट आयरन में होगी, पिग आयरन में होगी या कास्ट आयरन में यहाँ पर होगी। ठीक है, कास्ट आयरन में यहाँ पर होगी। तो देखिए सबसे कम जो होती है, सबसे कम जो होती है वो यहाँ पर क्या होती है, रोट आयरन में यहाँ पर सबसे कम होती है। ठीक है, किसमें होती है, रोट आयरन में। अगर रोट आयरन की बात करें, एस्टोन प्रोसेस और आपका पुडलिंग फर्नेस, पुडलिंग फर्नेस में इसको बनाया जाता है। कार्बन परसेंटेज की अगर बात करें तो यहाँ पर पॉइंट वन, ठीक है, point zero one two point zero three percent, इतने परसेंट कितना होता है हमें कार्बन कंटेंट होता है। ठीक है, point zero one two point आपका जीरो थ्री परसेंट यहाँ पर क्या होता है, कार्बन होता है। और आपका ninety nine point nine nine से लेकर ninety nine point nine seven percent तक यहाँ पर क्या होता है, आयरन होता है, शुद्ध लोहा, प्योर आयरन। ठीक है, प्योर आयरन होता है इसमें। क्लियर है, प्योर आयरन यहाँ पर होता है। चलिए, which one of the following properties is the most essential for the metals in the process of casting, welding, brazing and soldering. ठीक है, यानी कि आपसे क्वेश्चन कर रहा है कि इनमें से कौन सी प्रॉपर्टी, ठीक है, आपके मेटल्स के लिए कास्टिंग, वेल्डिंग और ब्रेजिंग की सोल्डरिंग के लिए सुटेबल प्रॉपर्टीज है यहाँ पर। ठीक है, क्या फ्यूजिबिलिटी है, मेलेबिलिटी है, टेनेसिटी है, प्लास्टिसिटी है। ठीक है, क्वेश्चन को अगेन रीड करते हैं बच्चों, क्वेश्चन हमसे कहना क्या चाह रहा है, in which of the following property the most essential for the metals in the process of casting, welding, brazing and soldering. ठीक है, तो यहाँ पर कौन सी प्रॉपर्टी है बच्चों जो यहाँ पर इन सभी के लिए, कास्टिंग के लिए, वेल्डिंग के लिए, ब्रेजिंग के लिए और सोल्डरिंग के लिए मोस्ट एसेंशियल होती है मेटल्स के लिए। ठीक है, क्या यहाँ पर फ्यूजिबिलिटी होगी, मेलेबिलिटी होगी, टेनेसिटी होगी या प्लास्टिसिटी होगी बच्चों यहाँ पर। ठीक है, तो मोस्ट एसेंशियल प्रॉपर्टी जो होगी बच्चों यहाँ पर फ्यूजिबिलिटी, इसकी गलनीयता, बहने का गुण। ठीक है, क्या होती है, फ्यूजिबिलिटी, गलनीयता होती है, इसके बहने का जो गुण होता है यहाँ पर वो कास्टिंग, वेल्डिंग, ब्रेजिंग और सोल्डरिंग के लिए यहाँ पर बहुत ही एसेंशियल प्रॉपर्टी होती है। ठीक है, आपका यहाँ पर सोल्डरिंग के लिए मेल्टिंग पॉइंट, गलनीयता क्या होना चाहिए, बहुत कम होना चाहिए। ठीक, कास्टिंग जब हम करते हैं कास्ट आयरन की, वो इसमें भी क्या करते हैं बच्चों, मोल्ड जो होते हैं, मोल्ड जो कास्ट करके मोल्ड बनाए होते हैं उसके अंदर यहाँ पर क्या कहते हैं, लिक्विड आपका मटेरियल भरा जाता है, उसमें कास्टिंग कहते हैं। ठीक है, चलिए The zero checking is done for zero to 25 mm depth micrometer on the, ठीक है, आपसे क्वेश्चन में ये कर रहा है कि जो आपका जीरो से लेके 25 mm का डेप्थ माइक्रोमीटर है, ठीक है, उसकी जीरो चेकिंग कैसे की जाती है, कैसे बच्चों यहाँ पर उसकी जीरो चेकिंग करेंगे हम। आपका जो आपका माइक्रोमीटर है, ठीक, कौन सा डेप्थ माइक्रोमीटर, देखिए एक रफली इमेज अगर बनाई जाए बच्चों, ये आपको कुछ इस तरीके से होता है डेप्थ माइक्रोमीटर, ठीक है। इसकी जीरो एरर किससे दूर करेंगे, इसके नीचे क्या होगा बच्चों, यहाँ पर सरफेस प्लेट से, सरफेस प्लेट लगाकर इसकी जीरो एरर हम सेट कर सकते हैं, ठीक है। कैसे, by surface plate, surface plate के द्वारा हम इसकी जीरो एरर को बच्चों सेट कर सकते हैं। किसकी, आपकी डेप्थ माइक्रोमीटर की। अगर वो यहाँ पर सीधा सीधा आउटसाइड माइक्रोमीटर बोलता तब क्या होता बच्चों, तब यहाँ पर इसके साथ क्या आता है, एक टेस्ट पीस आता है। आउटसाइड माइक्रोमीटर के साथ टेस्ट पीस आता है, उससे उससे चेक करते हैं। और यहाँ पर लेकिन वो किसकी होगी, वो 25 से 50 वाले की होगी यहाँ पर अगर आउटसाइड की बात करता है, ठीक है, 25 से 50 वाले की होगी यहाँ पर, ठीक। और यहाँ पर बात कर रहा है आपके जीरो से 25 वाले डेप्थ माइक्रोमीटर थी, उसके लिए यहाँ पर सरफेस प्लेट के सहारे, ये सरफेस प्लेट के ऊपर इसका यहाँ पर टिका के इसकी जीरो एरर को यहाँ पर चेक कर लिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the correct colour for oxygen and acetylene hose pipe, ठीक है, आपके ऑक्सीजन और एसिटिलीन के लिए जो करेक्ट होस पाइप का कलर होगा वो क्या होता है, red for oxygen and blue for acetylene, black for oxygen and red for acetylene, black for oxygen and maroon for acetylene, red for oxygen and maroon for acetylene. तो बच्चों आपके जो फर्स्ट चैप्टर है सेफ्टी वाला, उसमें भी आपको यहाँ पर ऑक्सीजन और एसिटिलीन के कलर कोडिंग के बारे में बताया गया है। आपके वेल्डिंग जो चैप्टर है यहाँ पर वेल्डिंग में भी आपका क्या है, यहाँ पर कलर कोडिंग के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो कलर कोडिंग के यहाँ पर अकॉर्डिंग होस पाइप का कलर क्या होता है बच्चों, ठीक है, तो ब्लैक कलर का रखते हैं बच्चों ऑक्सीजन के लिए और मरून कलर का रखते हैं यहाँ पर ऑक्सी एसिटिलीन के लिए, ठीक है। ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग में हम यहाँ पर ऑक्सीजन का कलर का होस पाइप का कलर ब्लैक रखते हैं और आपका मरून जो रखते हैं वो आपका एसिटिलीन का यहाँ पर रखा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, the welding machine which is used to convert AC welding, ठीक है, AC welding supply to DC welding supply, ठीक, आपको क्या करना है, एसी ठीक है, आपका एसी वेल्डिंग सप्लाई को यहाँ पर डीसी में क्या करना है, कन्वर्ट करना है यहाँ पर, ठीक है। एसी वेल्डिंग सप्लाई को आपको डीसी वेल्डिंग सप्लाई में यहाँ पर कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए किस डिवाइस का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है, किस मशीन का यहाँ पर, कौन सी वेल्डिंग मशीन का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। The welding machine which is use to convert AC welding supply to DC welding supply, उसके लिए क्या मोटर जनरेटर सेट का प्रयोग करते हैं या इंजन जनरेटर सेट का प्रयोग करते हैं, वेल्डिंग ट्रांसफार्मर का प्रयोग करते हैं, ठीक है, या आपका रिएक्टिफायर का यहाँ पर यूज करते हैं। तो बच्चों क्या होता है यहाँ पर देखिए, जब भी हम के बात करते हैं यहाँ पर एसी से डीसी को, एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हम यहाँ पर रिएक्टिफायर सेट का प्रयोग हमेशा किया जाता है, ठीक है। मोटर जनरेटर सेट का प्रयोग कहाँ किया जाता है बच्चों? मोटर जनरेटर सेट जो होते हैं वो आपके जहाँ पर दूर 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 स्थानों पर आपकी वेल्डिंग करने के लिए जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड नहीं किया कराई जा सकती, ठीक है, वहां पर मोटर जनरेटर सेट का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which type of fire extinguisher is used in a welding shop? ठीक है, वेल्डिंग शॉप के लिए कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर यहाँ पर यूज किया जाता है? Foam type extinguisher, dry powder extinguisher, CO2 extinguisher या हेलन एक्सटिंग्विशर, हेलन एक्सटिंग्विशर यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर किस वेल्डिंग के लिए यहाँ पर आपसे पूछ रहा है, वेल्डिंग शॉप में, वेल्डिंग शॉप में कौन सा यहाँ पर आपका एक्सटिंग्विशर रखा होता है, ठीक है। तो वहां होता है बच्चों आपका CO2, carbon dioxide, ठीक है। ड्राई पाउडर भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक, लेकिन मोस्टली क्या होता है CO2 आपका एक्सटिंग्विशर यहाँ यूज होता है। जो फॉर्म टाइप होता है बच्चों वो किसके लिए यूज किया जाता है? क्लास बी के लिए यहाँ पर यूज किया जाता है। ड्राई पाउडर आपका क्लास सी के लिए यहाँ पर यूज किया जाता है। हेलोन एक्सटिंग्विशर क्लास आपकी डी के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। लेकिन जो CO2 होता है बच्चों, CO2 A B C तीनों के लिए यहाँ पर यूज किया जा सकता है। क्लास ए, क्लास बी और क्लास सी तीनों के लिए यहाँ पर यूज किया जा सकता है। इसीलिए मोस्टली जो रखा जाता है यहाँ पर, मोस्टली आपका CO2 fire extinguisher यहाँ पर रखा जाता है वेल्डिंग शॉप में। चलिए, which one of the following sheet is used for making highly corrosive acid tanks? आपके जो है कौन सी, कौन सी शीट जो है, which one of the following sheet is used for making highly corrosive acid tanks? ठीक है, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा highly corrosive, anti highly corrosive यानी कि एसिड टैंक्स बनाने के लिए, जिसमें यहाँ पे जंग लगने का खतरा बहुत ज्यादा रहता है बच्चों वहां पर, ठीक है। वहां पर जो एसिड टैंक्स बनाए जाते हैं वहां पर किस मटेरियल के यहाँ पर किसके बनाए जाते हैं, किस शीट्स के यहाँ पर बनाया जाता है? ब्लैक आयरन शीट्स का बनाया जाता है, गैल्वेनाइज्ड आयरन शीट्स का यहाँ पर बनाया जाता है, स्टेनलेस स्टील शीट्स का यहाँ पर बनाया जाता है, लेड शीट का यहाँ पर बनाया जाता है। तो बच्चों जहां पर भी क्या होता है एसिड का ज्यादा खतरा रहता है, जंग लगने का ज्यादा खतरा रहता है, वहां पर हम लोग क्या करते हैं, वह मोस्टली किसके बनाए जाते हैं, उस धातु के बनाए जाते हैं जिस धातु पर तेजाब, पानी, क्षार किसी चीज का असर नहीं होता, ठीक है। और वो कौन सी है बच्चों यहाँ पर हमारी प्रॉपर्टी, वो यहाँ पर है आपका लेड में, ठीक है। लेड में क्या होता है, लेड जो होता है हमारा, उस पर लेड शीट जो होती है उस पर पानी, तेजाब, क्षार, एसिड, बेस किसी का भी कोई असर नहीं होता और लंबी चलती है। इसीलिए यहाँ पर कोरोजिव टैंक्स जो होते हैं, ठीक है, कोरोजिव टैंक जो होते हैं बच्चों आपके एसिड, लेड एसिड के यहाँ पर बनाए जाते हैं, ठीक है, लेड शीट्स के यहाँ पर बनाए जाते हैं, ठीक है। चलिए, आपकी सैनिटरी फिटिंग में भी बहुत ज्यादा आपकी लेड एसिड शीट्स का यूज किया जाता है। अगला question, the last bend radius varies depending on the, ठीक, क्या है द लीस्ट बेंड, सॉरी माफ कीजिएगा, the least bend radius varies depending upon the, यानी कि जो आपका बेंड होता है, ठीक है, लीस्ट सबसे छोटा जो बेंड होता है और रेडियस, वो किस पे डिपेंड करता है, मटेरियल ऑफ द थिकनेस पर डिपेंड करता है, डायरेक्शन ऑफ द प्लेट पर डिपेंड करता है, या आपका वर्किंग टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, या ये सभी कि, किस पर बच्चों यहाँ पर ये डिपेंड करता है लीस्ट बेंड, ठीक है। आपको क्या करना है, एक छोटा बेंड यहाँ पर लगाना है, छोटा बेंड यहाँ पर क्या करेगा वो मटेरियल की बच्चों थिकनेस पे भी डिपेंड करेगा, ठीक है। प्लेट कितनी मोटी है उसको मोड़ना है, ठीक है, उस पर डिपेंड करता है, कितनी मोटी प्लेट है, कितना फोर्स लगेगा उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ द प्लेट, यहाँ पर प्लेट को किस डायरेक्शन में मोड़ा जाना है, ठीक है, उसको बैकवर्ड मोड़ा जाना है कि फॉरवर्ड मोड़ा जाना है, उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। वर्किंग टेम्परेचर, ठीक, आपका टेम्परेचर कितना है वहां पर वर्किंग कंडीशन में, ठीक है। अगर टेम्परेचर ज्यादा है तो प्लेट को मोड़ने में कम समय लगेगा, ठीक, और आपका टेम्परेचर कम है तो प्लेट को मोड़ने में ज्यादा समय लगेगा और ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। अगर आपकी प्लेट ज्यादा ठंडी हो गई तो वो टूट भी सकती है, ठीक है, क्रैक हो सकती है। तो इसका मतलब क्या है, ये सभी, इसका सही उत्तर क्या होगा, ये सभी जो फैक्टर्स हैं बच्चों, ठीक है, ये डिपेंड करते हैं आपके बेंडिंग रेडियस पर, ठीक है। Which among the following stake provided a double ended support, ठीक, डबल एंडेड सपोर्ट यहाँ पर किसके लिए प्रयोग की जाती है बच्चों, which among of the following stake provided a double ended support यहाँ पर, ठीक है, उसमें डबल एंड का सपोर्ट होता है बच्चों, ठीक है, डबल एंड का सपोर्ट होता है। कुछ इस तरीके की ये स्टेक होती है, कुछ इस तरीके की बच्चों स्टेक होती है, और इसको क्या बोला जाता है यहाँ पर, हॉर्स स्टेक यहाँ पर बोला जाता है, इसके डबल एंड्स के कारण, इसके डबल एंड्स के कारण इसको क्या बोला जाता है, हॉर्स स्टेक यहाँ पर बोला जाता है, ठीक है। तो ये होती है बच्चा आपकी डबल एंडेड स्टेक, आपकी हॉर्स स्टेक। चलिए, Which among of the following stake is used when shaping and seaming funnel and tapered article? ठीक है, shaping and seaming funnel and tapered article. तो यहाँ पर किस स्टेक का यहाँ पर यूज करते हैं? आपकी हैचेट स्टेक का, हाफ मून स्टेक का, फनल स्टेक का या क्रीजिंग स्टेक का। ठीक है, stake is used when shaping, जब हम किस स्टेक का यूज करें बच्चों, जब हमें क्या करनी है, शेपिंग करनी है, उसकी सीमिंग करनी है, फनल बनाने हैं या टेपर्ड आर्टिकल हमें बनाने हैं। तो यहाँ पर बच्चों आपके पास एक कुछ इस तरीके के आपने क्या होगा, कुछ इस तरीके की आपने एक स्टेक देखी होगी बच्चों। ठीक है, ये स्टेक कैसी होती है, कौन सी स्टेक होती है बच्चों ये ये होती है आपकी फनल स्टेक। ठीक है, कीप बनाने के लिए, कोन बनाने के लिए यहाँ पर किस स्टेक का प्रयोग किया जाता है, आपके फनल स्टेक का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। Which one of the following notch is used when making a job with a 90 bend? ठीक, यहाँ पर आपसे पूछ रहा है which one of the following notch is used when the making a job with a 90 bend, यानी कि 90 डिग्री के बैंड पर, 90 डिग्री के बैंड पर यहाँ पर आपको एक नॉच बनानी है। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर किस नॉच का प्रयोग किया जाता है 90 डिग्री के बैंड के लिए? आपका क्या है, ये आपकी कोई शीट है, अगर आप इसको मोड़ोगे तो ये क्या बनेगी बच्चों, ये 90 डिग्री का बैंड बना लेगी। 45 का एंगल इधर होगा और 45 का एंगल इधर होगा, और इस नोच को क्या बोला जाता है, इस नोच को बोला जाता है बच्चों वी नॉच। क्या बोला जाता है, वी नॉच यहां पर इसको बोला जाता है। ठीक है, कौन सा होगा बच्चों यहां पर, वी नॉच इसको कहा जाएगा। ठीक है, चलिए, Which among of the following tool is used for flattering the metal around punched hole? ठीक, आपसे क्वेश्चन कर रहा है कि पंच किए गए होल को, पंच किए गए होल को फ्लैट करने के लिए किस हैमर का प्रयोग यहां पर किया जाता है। Following tool is used for flattering metal around punch hole, punch hole के अराउंड आसपास फ्लैट करने के लिए मटेरियल को किस हैमर का प्रयोग किया जाता है? बॉल पिन हैमर का, रिविटिंग हैमर का, सेटिंग हैमर का या स्लेज हैमर का यहाँ पर। ठीक है, तो पंच होल है बच्चों यहाँ पर, पंच जो कर रहा हुआ है आपका क्या है, किसी पंच द्वारा हमने ये होल किया है यहाँ पर। इससे क्या हुआ, नीचे से क्या होता है, इसके एजिस जो शीट है हमारी, इसके एजिस जो है वो निकल जाते हैं, फट जाते हैं यहाँ पर। इन एजिस को यहाँ पर बिठाने के लिए, शार्प यहाँ पर दबाने के लिए, फ्लैट करने के लिए जो हैमर यूज करते हैं बच्चों, बॉल पिन हैमर का यहाँ पर यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है? बॉल पिन हैमर का यूज करते हैं बच्चों, ठीक है। Which among the following joints is suitable for roofing work? Roofing work के लिए यहाँ पर कौन से जॉइंट का प्रयोग किया जाता है? कौन सा जॉइंट बच्चों? ठीक है, रूफिंग के लिए आपकी छत पर जो शीट्स होती हैं बच्चों, जो छत पर जो शीट होती हैं उसको लॉक करने के लिए यहाँ पर कौन से आपका सीम का प्रयोग किया जाता है? लैप जॉइंट का, बट जॉइंट का, हिंज जॉइंट का या डबल ग्रूव सीम जॉइंट का यहाँ पर, ठीक है, डबल ग्रूव सीम जॉइंट का यहाँ पर आपको किया जाता है। तो चलिए बच्चों यहाँ पर देखेंगे इस तरीके की जो हमारी छत होती है, छत पर जो शीट्स होती हैं वहां पर उनको लॉक कैसे किया जाता है। ऐसे होता है, एक सिंगल लैप ये बनाते हैं, ठीक है, एक, एक ग्रूव ये बन गया बच्चों, ठीक है। फिर दूसरा ग्रूव कैसा आता है, यहाँ से ये ऐसे ऐसे लॉक कर लेता है एक सीट दूसरे पर, तो वो क्या हो जाती है, सीट लॉक प्रूफ हो जाए, लीक प्रूफ यहाँ पर हो जाती है और एक दूसरे में लॉक हो जाती हैं, ठीक है, एक दूसरे में बच्चों क्या हो जाती है यहाँ पर लॉक हो जाती है, ठीक है। तो ये क्या है, एक सिंगल ग्रूव ये रहा, दूसरा सिंगल ग्रूव ये रहा, दोनों मिलके क्या बना, डबल ग्रूव बन गया और ये क्या है, सीम जॉइंट यहाँ पर बन चुका है, ठीक है। तो यानी कि आपसे यहाँ पर डबल ग्रूव आपकी सीम जॉइंट यहाँ पर बन गई बच्चों, ठीक है, डबल ग्रूव सीम जॉइंट यहाँ बन गई, ठीक है। चलिए तो ठीक है बच्चों, ये थे आज के हमारे तीस क्वेश्चन, ठीक है। कल मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। तो बच्चों देखिए, अगर आपको इस पूरे के पूरे सेशन की अगर आपको पीडीएफ चाहिए यहाँ पर, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप हमारी मेक इट इजी स्किल्स की ऐप पर आप जाकर ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। वहां जाने के बाद, लॉगिन करने के बाद आपको इसका पीडीएफ वाला सेक्शन मिलेगा बच्चों, वहां पर यूट्यूब पीडीएफ, यूट्यूब पीडीएफ वाले सेक्शन में जाने के बाद आपने क्या करना है, आपको fitter turner machinist वाला जो है आपको फोल्डर सेलेक्ट करना है और उसमें जितनी पीडीएफ है उसको क्या करना है, ऐड टू लाइब्रेरी करना है बच्चों। और जब आपने ऐड टू लाइब्रेरी कर लिया, ऐड टू लाइब्रेरी करने के बाद आप वन बाय वन उन पीडीएफ को देख पाएंगे, ठीक है। यहां से आप पूरे क्वेश्चंस की जितनी भी हमारी क्लासेस हुई हैं, सारे क्लासेस के क्वेश्चंस की पीडीएफ वहां से आप कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो ठीक है बच्चों, आज की क्लास को इतना ही रखते हैं। क्लास अच्छी लगी हो तो बच्चों क्लास को जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए बच्चों। जितने बच्चे आप यहाँ पर हमारी क्लासेस को देखते हैं, आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं, अगर आप चाहते हैं ये सेशन आपके लिए ऐसे ही चलता रहे तो आप प्लीज बच्चों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और जो है हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आप जो है आपका रिस्पॉन्स हमें चाहिए बच्चों इस चीज़ के लिए, ठीक है। तभी क्या होगा, हम ऐसे क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आएंगे, ये सीरीज कंटिन्यू चलती रहेगी आपकी, ठीक है। चलिए बच्चों, कल मिलते हैं आप सभी से।